बच्चों से लेकर बड़ों तक के फेवरेट ऐसे potato chips या वेफर्स आज हम लोग बनाने वाले हैं। इसे बनाना इतना आसान है ना गाइस कि घर के ही जो पोटैटो या जो आलू है, उससे आप लोग ये जो चिप्स है एकदम कुरकुरे मार्केट जैसे चिप्स बस पाँच या दस मिनट में बना सकते हैं। इतने ज़्यादा कुरकुरे बनते हैं, देख ही सकते हैं, एकदम मार्केट जैसे है ना। इसके बाद ना आप लोग कभी भी मार्केट वाले चिप्स लेकर नहीं आएँगे, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। और आप लोग इसे सब्ज़ी वाले आलू जो होते हैं, उन्हीं से बना सकते हैं। इसके लिए आपको कोई अलग आलू या कोई स्पेशल आलू या पोटैटो लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसे सुखाना है, ना ही इसे उबालना है, बस 10 मिनट के अंदर अंदर आपकी ये कुरकुरे चिप्स तैयार हो जाते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना ना भूलना। तो जैसे कि मैंने कहा, इसे कोई स्पेशल आलू हमें यहाँ पर यूज़ नहीं करना है। ये सब्ज़ी वाले जो आलू मैं मार्केट से लेकर आई थी, वही आलू है, लेकिन थोड़ी सी बड़ी साइज़ वाले आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं। अच्छी तरह से दो तीन बार धो लिए हैं। इसके बाद मैंने इसके छिलके भी उतार दिए हैं। बस अब आपको आलू को धोना वगैरह कुछ भी नहीं है, एक बार धो लेंगे तो भी काफ़ी है। इसके बाद जो चिप्स वाली जो स्लाइसर होती है या कद्दूकस होती है, उसके ऊपर आपको ना ये जो आलू है, इसे इस तरह से नहीं पकड़ना है, इस तरह से आपको पकड़ना है। यानी कि हॉरिजॉन्टल पकड़ेंगे तो आपके जो आलू के चिप्स है वो भी बहुत ही लंबी साइज़ के या बड़े बड़े तैयार होंगे। तो इस तरह से आप लोगों को ना जितने आपको बनाने हैं उतना ही आलू यहाँ पर कद्दूकस करना है या इसके चिप्स निकाल लेने हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारे ये चिप्स तैयार है और ये जो ताज़े आलू के ताज़े चिप्स होते हैं ना गाइज़, ये जो मार्केट वाले प्रिजर्व करे हुए चिप्स है उनसे कई गुना ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरे बनते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने जो दो आलू लिए थे उनमें से एक ही आलू के यहाँ पर ये चिप्स तैयार कर लिए हैं और तुरंत ही हम लोग इसे फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हम लोग अगर इसे बहुत ज़्यादा देर तक रखेंगे तो ये थोड़े से काले पड़ सकते हैं, क्योंकि हमने इसे धोया नहीं है, बिल्कुल भी सुखाया नहीं है। तो आप लोगों को बस इसे फ्राई करते टाइम एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि आपका जो तेल है कढ़ाई में वो थोड़ा सा हाई फ्लेम पर थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, तभी आप लोगों को इसमें गर्मा गर्म तेल में इसे फ्राई करना है। नहीं तो क्या हो जाएगा, ये जो चिप्स है वो वो यहाँ पर फ्राई तो हो जाएँगे, लेकिन कुछ समय बाद, थोड़ी देर के बाद ये थोड़े से नरम पड़ेंगे, सिकुड़ जाएँगे। तो आपको ना इसे अच्छी तरह से कुरकुरा होने तक फ्राई करना है। छः से सात मिनट इसे आराम से लग जाते हैं। पहले तो दो तीन मिनट हाई फ्लेम पर आपको इसे फ्राई करना है, उसके बाद तीन चार मिनट आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कुरकुरा होने तक फ्राई करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो चिप्स है एकदम मार्केट जैसे तैयार है। आप चाहे तो इसी स्टेज पर इसके ऊपर थोड़ा सा नमक स्प्रेड कर सकते हैं, छिड़क सकते हैं, लेकिन मैं नमक इसे किस तरह से लगाना है वो भी बाद में दिखाऊंगी। तो इसी तरह से जो दूसरा आलू हमने बचा कर रखा था ना, उसके भी हम लोग चिप्स तैयार करेंगे और तेल में फ्राई करेंगे।
इस बात का यहाँ पर ध्यान रखना है कि चिप्स को बनाकर या स्लाइस करके बहुत ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, क्योंकि हम ताज़े आलू के ताज़े चिप्स बना रहे हैं तो वो स्टार की वजह से ऑक्सीडेशन हो जाता है और काले पड़ जाते हैं। तो आपको तुरंत ही स्लाइसेस करने हैं और जल्दी से उन्हें फ्राई करना है। तो सारे आलू चिप्स यहाँ पर हमने तैयार कर लिए हैं। देख सकते हैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो आलू के ये जो चिप्स है कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में तैयार हुए हैं और मार्केट के पैकेट में सिर्फ इतू से जो चिप्स है वो आते हैं और हम लोग इसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई पे करते हैं। तो आप लोग इस तरह से घर पर ही ताज़े आलू के ताज़े ना ही उबालना पड़ेगा, ना ही आपको इसे सुखाना पड़ेगा। पाँच मिनट के अंदर अंदर आपके ये चिप्स तैयार हो जाते हैं। तो चलिए इसे नमक मिर्च किस तरह से लगाना है मसाले वाले चिप्स तैयार करने के लिए वो भी बता देती हूँ। एक डब्बे में, कंटेनर में आपको इस तरह से चिप्स डालने हैं, थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर हम लोग इसके ऊपर डाल देंगे और इस तरह से ढक्कन लगाकर हम लोग इसे मिक्स कर लेंगे। तो नमक और मिर्च अच्छी तरह से सारे आलू के ऊपर इस तरह से लग जाएगी और हमारे ये मसाला आलू चिप्स यहाँ पर तैयार हो जाते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। एकदम कुरकुरे और बिना झंझट के ये पाँच मिनट के अंदर अंदर आपके चिप्स तैयार हो जाते हैं। तो रेसिपी बच्चों के लिए, बड़ों के लिए ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आज का वीडियो रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। चलिए गाइज मिलते हैं इसी तरह से नए से वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye, God bless you.